नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. किसी भी राज्य में या देश में बैठकों का दौर लगातार चलता है। एक विचार होता है, उस विचार पर मंथन होता है, उसके बाद योजनाएं बनती हैं। इस समय का जो विचार है वो ये है कि 2025 में उत्तराखंड कैसे नंबर वन पायदान पर पहुंच सकता है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का ड्रीम यह है कि जब 2025 का वर्ष हो तो उत्तराखंड अपना 25वां जन्म दिवस मना रहा होगा और ऐसे में देश के तमाम राज्यों के बीच उत्तराखंड पहले पायदान पर खड़ा हो, यह सपना राज्य सरकार देख रही है। हालांकि पहले देखा जाता था कि 2020 में उत्तराखंड टॉप थ्री या टॉप फाइव में शामिल हो, लेकिन अब 2025 की बात होने लगी है। उत्तराखंड 2025 में पहले पायदान पर कैसे पहुंचेगा, इसके लिए भी रणनीति बनाई जा रही है। लेकिन एक छोटा प्रोजेक्ट अब चंपावत जिले के लिए चलाने की कोशिश की जा रही है। चंपावत वो क्षेत्र है जहां से मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी अब विधानसभा चुनाव जीतकर विधानसभा में पहुंचते हैं। चंपावत के लिए योजनाएं बनाने का काम शुरू हो चुका है। Uttarakhand state council for science and technology एक नोडल एजेंसी बनाई गई है जो चंपावत को नंबर एक पायदान पर पहुंचाएगी। यानी देश में उत्तराखंड नंबर वन पायदान पर पहुंचे, इसके लिए एक रणनीति बन रही है और उत्तराखंड के तेरह जिलों में चंपावत पहले पायदान पर पहुंचे, इसके लिए एक दूसरी रणनीति बनाई जा रही है और ucost Uttarakhand state council for science and technology को नोडल एजेंसी बनाया गया है। यूकॉस्ट के सभागार में एक मंथन हुआ। इस मंथन में यूकॉस्ट के नवनियुक्त DG professor doctor Durgesh Pant मौजूद थे, डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी मौजूद थे, मुख्यमंत्री के सचिव डॉक्टर मीनाक्षी सुंदरम मौजूद थे, यूकॉस्ट के एक और अधिकारी हैं डॉक्टर डीपी उनियाल वो मौजूद थे, चंपावत जिले के जिलाधिकारी नरेंद्र भंडारी मौजूद थे। इसके अलावा कई विषयों के एक्सपर्ट इस सभागार में मौजूद थे जो प्लान बना रहे थे कि कैसे चंपावत क्षेत्र के लिए योजनाएं बनाई जाएं। चंपावत बहुत छोटा जिला है, बहुत खूबसूरत जिला है। चाय के बागानों के लिए चंपावत क्षेत्र जाना जाता है, लेकिन सिर्फ चाय की खुशबू ही पूरे प्रदेश या देश भर में चंपावत ना फैला पाए, बल्कि अलग-अलग क्षेत्रों में चंपावत बेहतर काम करे, इसके लिए योजना बनाई गई।
चाहे दुग्ध उत्पादन का क्षेत्र हो, चाहे मुर्गी पालन का क्षेत्र हो, मधुमक्खी पालन का क्षेत्र हो, मछली उत्पादन का क्षेत्र हो, होम स्टे हो या पर्यटन से संबंधित कई और योजनाएं हो, इस तरीके की तमाम दर्जन भर से ज्यादा योजनाओं पर चर्चा हुई। कोशिश की जा रही है कि जो प्रोजेक्ट तैयार किए जाएंगे उसमें तकनीकी सहयोग ucost प्रदान करेगा। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के जरिए सारे प्रोजेक्ट्स को शासन को भेजा जाएगा और मुख्यमंत्री के जो सचिव आर मीनाक्षी सुंदरम हैं वो खुद प्रोजेक्ट्स की मॉनिटरिंग करेंगे और उनको पास कराने की जिम्मेदारी उठाएंगे। आइडिया बहुत शानदार नजर आ रहा है। इस आइडिया में सरकार की मदद करने के लिए गैर सरकारी संगठन या जो बाहर के एक्सपर्ट होते हैं वो भी मदद देंगे। इसीलिए हेस्को के प्रमुख डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी भी यहां पर मौजूद थे। योजना एक तरीके से तैयार होने लगी है। पहली बैठक हुई थी, अब इसकी दूसरी बैठक भी इसी महीने के आखिर में होनी है और उसके बाद किस तरीके के प्रस्ताव तैयार होंगे, कैसे उन प्रस्तावों पर मुहर लगेगी, कैसे वो प्रस्ताव धरातल पर खरे उतरेंगे और कैसे भविष्य में चंपावत उत्तराखंड के भीतर पहले पायदान पर मॉडल जिला बनकर सबके सामने खड़ा होगा। अगर ऐसा हो जाएगा तो वाकई में रोजगार सृजन के लिए ये एक नई पहल होती हुई नजर आ सकती है और अगर ऐसा हुआ तो ये बाकी दूसरे जिलों के लिए एक मॉडल होगा और इसके अलावा देश भर के तमाम क्षेत्रों के लिए ये एक मॉडल साबित हो सकता है। अब देखना यह है कि किस तरीके के प्रस्ताव होते हैं जिन्हें मंजूरी मिलती है और कैसे धरातल पर उनका सफलतापूर्वक क्रियान्वयन हो पाता है। साथियों, आज की रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, लेकिन जाने से पहले दो विशेष आग्रह। इस चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए और ये रिपोर्ट अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाइए। नमस्कार।